तुलसा जी का पौधा हर घर के आँगन में होता है। इसे धार्मिक रूप से बहुत ही पवित्र माना जाता है। कहते हैं कि जिस घर में तुलसा जी का पौधा होता है, तुलसा जी की नियमित सेवा पूजा होती है, उस घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश नहीं होता है। नतीजा रहता यह है कि वहाँ सुख, शांति, वैभव, समृद्धि अपना वास करती है। दुखों का अंत होता है, आर्थिक संकट दूर होते हैं। लेकिन कभी-कभी हम कुछ गलतियाँ तुलसा जी की पूजा पाठ में, तुलसा जी की स्थापना में हम कर देते हैं। तो क्या कोई चीज़ हमें विशेष ध्यान रखनी चाहिए? उसी कड़ी में मैं आज आपको कुछ महत्वपूर्ण बिंदु बताने जा रहा हूँ, जिससे न केवल तुलसा जी का पौधा स्वस्थ ही रहेगा, बल्कि तुलसा जी से प्राप्त होने वाले लाभ भी हम प्राप्त कर सकेंगे। पहली बात तो यह है कि जैसे वर्तमान में अभी अधिकांश युवा वर्ग और प्रौढ़ वर्ग आर्थिक तंगी के दौर से गुजर रहे हैं। आर्थिक तंगी चाहे व्यवसाय कम चलने के कारण हो, नौकरी में कम वेतन मिलने के कारण हो या रोजगार की प्राप्ति नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में जो पुरुष है या जो कमाने वाली स्त्री है वह बहुत संघर्ष करती है। तो आर्थिक तंगी यदि परिवार में चल रही है तो आप एक उपाय अवश्य करें कि हर गुरुवार को आप तुलसा जी को दूध भी चढ़ाएं। कहने का मतलब है जल तो चढ़ाते ही है, साथ ही साथ गुरुवार को तुलसा जी में जल चढ़ाए। दूसरी बात यह है कि आप अपने घर में यह देखें कि क्या तुलसा जी के पास में कुछ आपने रख रखा है। कहने का मतलब कोई मूर्ति, कोई पत्थर कुछ रख रखा है। यदि हाँ तो क्या? क्यों कि तुलसा जी के पास में, तुलसा जी के साथ में केवल एक सालग्राम जी ही रखे जा सकते हैं। कुछ लोग यहाँ उनके साथ में शिवलिंग भी रख देते हैं, जो कि कदापि नहीं रखना चाहिए। उससे हमें धनात्मक कोई भी बात प्राप्त नहीं होगी, सब ऋणात्मक ही ऋणात्मक होगा, हमें बहुत भयंकर पाप लगेगा। तो ध्यान रहे कि शालिग्राम जी हमें तुलसा जी के पास रखने हैं। यदि शिवलिंग आपने कोई सा भी हो, चाहे वो पारद शिवलिंग हो, नर्मदेश्वर हो या और किसी पत्थर से बना हुआ हो, यदि आपने रखा है तो मैं आपको यही कहूँगा कि तुरंत प्रभाव से उसे हम वहाँ से हटा दें। अगली महत्वपूर्ण बात यह है कि संध्या बाद जैसे ही शाम होती है और रात होने वाली होती है, आपको संध्या बाद तुलसा जी को छूना भी नहीं चाहिए। तोड़ना तो बहुत दूर की बात है, इसे छूना भी नहीं चाहिए। अगली बात है कि कई घरों में, कई परिवारों में बगीचा ना होने की वजह से या खाली जगह नहीं होने की वजह से तुलसा जी का गमला छत पर रख देते हैं। कुछ विद्वानों का और कुछ ग्रंथों में ऐसा हवाला आता है कि आपको तुलसा जी को गमले में अपने मकान की छत पर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना अशुभ माना गया है। तुलसा जी के आप संध्या समय दीपक भी लगाते हैं, इसमें भी थोड़ी सी सावधानी रखें और वह सावधानी यह है कि सूर्यास्त के बाद आप दीपक लगाएं। यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि गणेश जी को और दुर्गा माता को तुलसा जी कभी भी नहीं चढ़ाई जाती है। जब आप तुलसा जी को जल चढ़ाते हैं उस समय आपको मंत्रोच्चारण जो करना चाहिए वो है ओम सुभद्राय नमः। वापस बोल रहा हूँ, ओम सुभद्राय नमः। ये मंत्र बोलते हुए जल चढ़ाना चाहिए। आपको ध्यान रखना चाहिए कि तुलसा जी को कभी भी अमावस्या को, एकादशी को, द्वादशी को, चतुर्दशी को और रविवार को नहीं तोड़ते हैं। अगली बात आपको यह भी ध्यान में रखनी चाहिए कि तुलसा जी को जो दीपक हम लगाते हैं वह दीपक घी का ही होना चाहिए। तुलसा जी को कभी भी तेल का दीपक नहीं लगाना चाहिए। यदि घर में आपके तुलसा पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं ले रहा है, बढ़ नहीं रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप तुलसा जी के पौधे में हल्दी डालें, आप पाएंगे कि थोड़े समय में ही वह पौधा बढ़ने लग जाएगा। मुझे उम्मीद है कि शेष सामान्य जो तुलसा पौधा की ज्योतिषीय और vastu से संबंधित महत्ता है, वह आप जानते हैं। इसलिए उनके संबंध में मैं यहाँ आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दे रहा हूँ। मैं यहीं विराम लगाना चाहूँगा। जय श्री कृष्ण।